हेलो फ्रेड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल घरगर की कहानी वित कजन और आप सभी लोग कैसे हैं आशा करती हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे अगर आप मेरे चैनल पर अभी अभी आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिए और बैल आइकन को भी जरूर से प्लैस कर लिए आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा और आईवेदिक भस्म लेकर आई हूं जो बहुत ही उप्योगी है आंत्रिक रूप से भी और बाहरी रूप से भी अक्सर हमारे इंटेनल पार्ट में खाज खुजली दाथ होने लगते फ्रेंड्स और हमें पता भी नहीं चलता कि हमें क्या प्राब्लम हो गई है तो इसी का शोल्यूसन मैं लेकर आई हूं बट उसके पहले मैं आपको याद दिला दू मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं आप एक बर अपने डॉक्टर की भी आईवेदिक डॉक्टर की भी सलाज जरूर से ले लिया करिए तो में यह होना चाहिए लेडी प्राब्लम के लिए बहुत ही अच्छा है और जैसे को अगर बाहरी प्रियोक करना है तो आप इसको एक बागे पानी में जैसे एक ग्लास पानी लेजिए एक चुटकी उसमें स्पटिका भस्म डाल कर आप रोज अपने प्राइवेट पार्ट क करी हो तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे तो आपके साथ एक्सपीरियंस में अपना बता रही हूं और यह 2021 से 2030 तक चलेगा और बहुत ही यूसफुल स्पटिका भस्म है इंटर्नल पार्ट के लिए और कोई साइड इफेक्ट नहीं है और इसको अगर आपको लेना है तो अगर आंत्रिक लेना है तो जैसे आपको अगर काली खासी आ रही है निमोनिया हो गया है जो रहे हैं जो बहुत सारी प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स हो रहा है तो इसको आप ले सकते हैं अपने डॉक्टर की सला से इस भटिका भस्म को बहुत ही लाबदायक होता है कोई नुकसान नहीं है आप इसको घर पर भी बना सकते हैं जैसे आप फिट करी लेए फिट करी आपको किसी भी किराने की दुकान पर मिल जाएगी और तवा पर रखका इसको फूल ने दीजिए जब फूल करितम अच्छे से हो जाए तो फिर इसको ठंडा करकर आप मिक्सी में पीस लीजिए और यह घर पर भी बन सकता है बहुत ही जी है इसका बनाने कभी थी तो फ्रेंट्स आप आंत्री को बाहरी रूप से दोनों तरीके से आप इसको यूस कर सकते हैं बहुत ही यूसफूल है इस पटिका बहस्म तो अगर आपको यह वीडियो हैल्फुल लगी हो तो फ्लीज लाइक से और सबस्क्राइब जरूर करिएगा मेरे चैनल को बाई बाई